सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमी जी नेट पर दोस्तो आज हम डेटा इंटर्पेटेशन के अंदर बेसिक कोंसेप्ट के वारे में बात करने वाले हैं जैसे कि अडीशन हो गया एवरेज हो गया परसेंटेज होगी देश होगी इन चारों का बहुत ज्यादा यूज किया जाता है डेटा के अंदर दोस्तो ये सभी हमारे ल समय में अच्छे से अच्छा कोशन कर सकें तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो हमने एंटिये यूजिसी नैट दिसंबर 2019 एक लिए एक पेड वर्टसप ग्रूप बनाया है इस ग्रूप में हम आपको दोस्तो सिस्टमेटिक ढंग से स्ट इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक टोपिक वाइज ओल्ड पिपर पीडियाफ दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर यूनिट में मौश्ट इंपोर्टेंट रिपिटिड कोशन की पीडियाफ दी जाएगी तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रूप को किस तरह से हम जोडते हैं देखिए जोडने का एक तो जो तरीका है हमारा जो चलता हुआ आ रहा है ट्रैडिशनल मेथड इन सभी को पन सो बारा को जोड़ा फिर सतरा सो नो को जोड़ा उस तरीके से हम जोडते हुए जाते हैं लेकिन एक और जो तरीका है उस तरीके से हम क टेबल कर सके अब देखे 512 है 512 को हम लिख सकते दोस्तों 501 टाइम के लिए हम इसे लिख देते हैं उसके बाद में हैं 1709 इसको हम लिख देते हैं उसके बाद में 3825 तो इसको हम लिख देते हैं दोस्तों 3800 लिख देते हैं उसके बाद में दोस्तों 2195 तो इसको हम 2200 लिख देते हैं दोस्तों ताकि असानी से कोशन कर सकें उसके बाद में जैसे हमारे पास 1305 तो इसको लिख देते हैं दोस्तों हम 1300 लिख देते हैं अब से सतरा सो और पान सो है यह कितना हो जाया दोस्तों यह हो जाया हमारे पास बाइस सो यहां पर हो जायेगा और अब क्या रहे गया हमारे पास एक बाइस सो रहे गया अड़ती सो रहे गया और पैंती सो रहे गया अब देखिए बाइस सो और अड़ती सो को जब हम पलस करेंगे तो यह हमारे पास कितना आ जाएगा यह आ जायाएगा दो जीरो की दो जीरो और अर्ड में कितना कितना नो नि एक टीन उरतीन इक चे यह यानि कि McMमोट काशन ओद वैस तो पलस में अड़रे सूं कितना ओगा या 6400 हमारे पास पिछैनव Suso हो जाएगा यहां पे अब देखे जो हमारा answer है जो option दिए है उन में देखते हैं कहां पर भी match करता है अब यह देखे यह 1266 है यह तो बहुत कम है फिर 8725 है यह भी नहीं match कर रहा यह भी नहीं कर रहा option number A है 9636 है यह इसके पास जा रहा है तो इसका जो answer हो क्या होगा दोस्तों यह हो जाए option number A हो जाएगा और DI के अंदर क्या होता है दोस्तों ज्यादा तर हम बिल्कुल accurate answer नहीं निकालते इसके अंदर हम approximate लेके चलते इसके आसपास value लेके चलते हैं संभावनाव पे ज्यादा तर DI के question किये जाते हैं तभी हम जल्दी से जल्दी question निकाल सकते हैं अगर हम DI के अंदर बिल्कुल accurate question निकालने की कोसिश करें तो बहुत ज्यादा time लग जाता है और आगे की जो वीडियो दोस्तों उसमें मैं और भी ट्रिक बताऊंगा जैसे percentage और ratio को लेकर तो उसलिए दोस्तों अब हम आगे question देखते हैं दोस्तों अब बात करते हम average की देखिए DI के अंदर बहुत ज्यादा average निकालनी पड़ती है हमें तो इसके बारे में पता होना जिरूरी है देखिए average हम एक तो जो हमारा traditional method है यानि की 185 को जोड़ना फिर 225 को जोड़ना इन सभी को एक एक करके जोड़ना तो उसमें क्या है की ज्यादा time लग सकता है लेकिन उसको छो कमाए रहूलने तो इसमें यह देखना कि average उसने एक दिन में कितने रुपए कमाई वो हमें देखना है देखिए इस question को हम जल्दी से जल्दी कैसे करेंगे यह देखते हैं देखिए इसके अंदर जो यूज करेंगे हम एक तो जो पिछला जो हमने question किया था round figure का उस तरह से ही इसको करने की कोशिस करेंगे इसमें थोड़ा सा अलग है वो देखते हैं क्या है इसमें देखिए यहां पर आप 185 हैं 225 हैं 295 हैं 207 है तो यहां पर एक इन सभी के common की एक digit ले ले लेंगे common की digit जैसे कि हमान के चलते हैं 200 200 इनके बीच की संख्या है दोनों यह देखिए 185 हो गया 205 हो गया 215 हो गया इनके बीच की एक संख्या ले ले लेते हैं 200 नहीं ने ले लिया ठीक है एक चीज हमने माल सो अब देखें यह जग देखते हैं कि इन सभी में 200 यह जो 185 है 200 से कम है या ज्यादा है तो यहां पर लिक ले गे है यह हो गया 15 मैनस 15 में फिर 225 है पलस के 25 है और फिर 195 है है यह क्या करेंगे कि जो कट रहा है उनको काट देगे जैसे कि यह है माइनस के पंदरा और यह है पलस के पंदरा यह कट हो गया यह देखें माइनस के दस यह दस है यह कट हो गया अब उसके बाद में देखें जैसे यह माइनस के पांच है यह पलस के पांच है यह कट हो गया हमारा और यह देखें यह माइनस के दो है और यह पलस के साथ है तो कि 10 है तो 10 गुना में 200 हम कर देंगे 10 गुना में 200 कर दिया तो यह कितना आ जाएगा हमारे पास 2000 यहां पे आ जाएगा 2000 और पलस में यह जो 30 था तो कितना आ जाएगा 2030 इसका जोड जो है वो आ जाएगा यह देखे यह जोड ए में दिया हुआ 2030 यहां पे हमारे पास आ तो कितना है यहां 203.0 यानि कि 203 रुपे वो डेली के कमाएगा यहां से हम इस तरह से आवरेज निकाल सकते हैं तो दोस्तों एक यह भी तरीका है जल्द से जल्द कोशन निकालने का और कई दोस्त यह सोचते कि नहीं हमें तो जो हमारा ट्रेडिशनल मेतर है वही यूज करन हैं यह हमने आपको एक तरीका बताया है चले अब हम अगला कोशन देखते हैं अब परसेंटेज की बात आती है दोस्तों परसेंटेज हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं डियाई के अंदर और परसेंटेज काफी तरह की होती तो उनके बारे में हम समझते हैं देखिए पर परसेंट के बराबर होता है इसी तरीके से जैसे एक वटे चार होता है एक वटे चार किसके इकवल्ट होता है दोस्तों पत्चिस परसेंट के बराबर होता है यह साइद आप सभी लोगों को पता होगा एक वटे चार पत्चिस परसेंट के एकवल कैसे होता है देखिए मैं हमने एक से लेके बीस तक यहां पर यह दिये हुए एक वाटे दो कितना होगा त्रेंग फचास परशेंट होगा एक 23.33वल होगा तो यहां पर हमने यह सभी दिये हुए अगर आप चाहे तो इनको याद कर सकते हैं कई बार ऐसे आ जाता है हमारे एक्जाम के अंदर जो आंसर आता है एक वटे आठ आता है और एक वटे आठ को जब हम निकालते हैं गुना में हंड्रड करके निकालते हैं तो उसमें क्या कि टाइम लगता है लेकिन अगर हमें याद हो यहां से हम याद कर ले तो क्यों answer दे सकते हैं जल्दी से जल्दी एक पटे आठ होता है दोस्तों 12.5% होता है यहां से आप इनको याद कर सकते हैं देखे एक तरीका ये है हमारा और अब हम बात करते कि आगे percentage के अंदर और किस तरह से हमें percentage निकालनी होती है एक question ये दिया हुआ होता है जैसे कि A का B percent कितना होगा परतिसत की मातरा हमें निकालनी होती है जैसे कि 500 का 15 परतिसत कितना होगा इस तरह से हमें कोर्शन में देखने को मिलता है तो इस दुराण हम कैसे निकालेंगे जो हमारी कुल रकम जो होती है digit जो होती है और plus में जो हमारा percentage निकाल नहीं होती है उसको multiply करते है यह देखे अब देखे 500 का 15% कैसे निकालेंगे हम 500 हमने लिख लिया गुना में हमने 15 लिख लिया और बटे में 100 लिखेंगे अब देखे 20 से 20 कट की 15 55 75 यहाँ पे इसकी value आज जाएगी तो इस तरह से हम इस की percentage निकाल सकते है percentage की value निकाल सकते हैं तो यह basic चीजी है दोस्तो बिलकुल basic चीजी होती है जो हमें पता होना जरूरी है दोस्तो percentage निकालने का एक तरीका और भी है देखे इसके अंदर क्या होता है जैसे 500 है 500 का 1% हम सभी को पता है इसका क्या होगा 1% कितना होगा 5 हो अब देखी 10% हमारा 50 है तो 5% कितना होगा 50 का हाफ कर देंग कितना हो जाएगा अब हमें निकालना कितना है 15% हमें निकालना है तो 15% कितना होगा दोस्तों 10% प्लस में 5% इन दोनों को हम प्लस करेंगे तो कितना आजाएगा 75 यहां से हमारे पास आजाएगा तो यहां से आप कितना कितने प्रतिसत की विरिधी हुई इस तरह के कोशन आपने देखेंगे यहां पे कोशन नमर नाइन यह पढ़ने की कोशिश करते हैं सन 2005 में विद्यूद उतपादन 500 मेगावाटcamera 2005 में कितना था 500 मेगा बाट में 2000 से 2009 में विद्यूद उतपादन रिफ्रदी Πरतीशत बताये यान Scale Rider percentage electricity produce हुई हो वो हमें बताना है देखिए इस तरह के question आपने बहुत देखे होंगे डियाई के अंदर यह बार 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 यूज होते हैं तो इसको हम कैसे करेंगे इसका जो formula होता है दोस्तों यहाँ पर इंगलिस में भी देख सकते हैं हिंदी में भी देख सकते हैं इसमें उता final value और minus में initial value यानि कि final value यानि कि जो अंतिम value आपती है जैसे यह है हमारी 800 रुपए यह आखरी की value है और फिर प्रारंभिक मुले यानि कि शुरू की जो value है यह 500 रुपए यह minus करेंगे बटे में प्रारंभिक value वो यानि कि शुरू की value को divide करेंगे और फिर multiply 100 करेंगे देखिए इसको मैं यहाँ पर बिल्कुल असानी से आपको करके दिखा रहा हूँ यह question हम कैसे करेंगे अब जैसे कि इसमें दिया इसी केंसार चलते ताकि आपको अच्छे से असानी से समझ में आजाए यहाँ पर हम लिख लेते है 800 800 माइनस में initial value कितनी है 500 डिवाइड वाई कितना है प्रारंभिक value कितनी है दोस्तों हमारे पास 500 और multiply वाई कितना है 100 ठीक है यह formula आपने करते हैं एक मिनिट मैं erase कर देता हूं यहाँ पर यह अब देखिए इसके इंदर क्या होगा 800 में से जब हम 500 माइनस करेंगे तो क्या जाए दोस्तों हमारे पास 300 आजाएगा 300 बटे में 500 multiply by 100 अब देखिए 20 से हमारी 20 कट गई अब 5 से जब हम 300 को कट करेंगे तो कितना जाए तो जो 60 अनसर वो कितना किसमें दोस्तों अपसन नंबर बी में दिया हुआ है तो यहां से आप बिलकुल असानी से कह सकते कि 60% electricity हमारी बढ़ ही है तो इस तरह से आप बिलकुल असानी से इस तरह के question कर सकते हैं और इस तरह के जो question है वो बहुत बार आगे आएंगे और अब रेसो की बात आती है अनुपात की बात आती है देखिए अनुपात के अंदर क्या होता कि दो हमें संख्याई दी हुई होती है वो divided जब हम एक दूसरे को करते है तो उसके बाद जो final जो value आती है उसे हम रेसो कहते हैं देखिए यहां पे जैसे यहां पे दिया वायों सुनिल एक सब्ता में 900 रुपए कमाता है और राहूल एक सब्ता में 600 रुपए कमाता है तो दोनों की कमाई का अनुपात क्या होगा वो हमें बताना है अब देखिए इसके लिए हम क्या करते हैं जो हमें value दी हुई है उन दोनों को divide करते हैं और फिर हम निकालते कि क्या उन का अनपात है यहां पर हम क्या करेंगे 900 डिवाइड वाई 600 इसको जहां तक कट हो रहे हैं वहां तक हम इसको काटते जाएंगे दो जिरो से दो जिरो कट गी तीन दुनी 6 और तीन तिया 9 इसकी जो अब देखे तीन और तो को हम आगे नहीं काट सकते तो इसकी जो वैल्यू के आ जाएगी वा जाएगी तीन अनपात दो की वैल्यू आ जाएगी तो सुनिल और जो राहुल वो तीन अनपात दो के अनुपात में कमाई करते हैं तो इस तरह से हम अनुपात निकाल सकते हैं तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कुछ बेसिक फॉर्मूले, ट्रिक डियाई को करने के लिए बहुत ज़्यादा जुरूरी थे हमारे लिए अगर आपको कोई बात समझबे नहीं आई है तो आप एक वार फिर से इस वीडियो को देख सकते हैं और फिर भी अगर आपको कुछ confusion है तो आप हमें whatsapp पे message कर सकते हैं यहां पर आप message कर सकते हैं हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिस करेंगे तो दोस्तो आज के लिए वसी इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो उसी वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो पलीज हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दवाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके हैं, ठेंक्यू दोस्तो